इश्वर का सलामोती सब के उपर हो आज हम लोग वैद बाइबल और कुरान के इश्वर के बारे में बात करेंगे किया वैद बाइबल और कुरान का इश्वर एक ही है आईए देखते है पहले हम लोग इश्वर के बारे में बेदों से जानते है रिगवेत के 11446 में है ग्यानी लोग एक इश्वर को अन्यक नामों से पुकारते हैं एजुरवेत के 32-3 में है इश्वर का कोई प्रतिमा नहीं है एजुरवेत के 49 में है वो लोग अंदकार में जा रहे है जो पाक्रितिक चीजों का पूजा करते हैं पाक्रितिक चीजे जैसे की सूरज, चान, प्रितिवी, पेत, नदी, चानवार आदी और वह लुग और ज्यादा अंदकार में जा रहे हैं जो लुग अपाक्रितिक चीजों का फूजा करते हैं अपक्रितिक चीजे जैसे की चार ठेबूल किताब आदी बैद के डिस्क्रिप्शम ने लिखा गया भूक उपनिशत में से छंदगे उपनिशत के 621 में है इश्यवर एक और दूसरा नहीं है अब भाइवल से इश्यवर के बारे में जानते हैं वाइवल के डियुट्रोणमी छे चार में है हमारा बगवान इश्यवर एक है बाइवल के एगजितिस 24 में है तुम लोग इश्यवर का कोई मूरती मत बताओ जो आकाश में है या प्रितिवी पर या प्रितिवी के जल में है वाइवेल के मार्क 12.29 में है हमारा बगवान इश्वर एक है वाइवेल के नहमिया नो पांच में है इश्वर हमेशा से थे अभी कुरान से इश्वर के बारे में जानते हैं कुरान के 112.1 से 4 में है कह दो इश्वर एक है इश्वर बरहक बेनियाज है ना उसने किसी को जना ना उसको किसी ने जना और उसका कोई शमक्ष नहीं कुरान 23.29 में है इश्वर ने अपना कोई बेटा नहीं बनाया ना उसका स साथ कोई और पूजय प्रभू है ऐसा होता तो प्रत्यक पूजय प्रभू आपना सिस्टी को लेकर अलग हो जाते और उन में से एक दूसरे पर चराई कर देते महान और उच्य वो इश्वर उन बातों से जो विये वयान करते हैं अभी देखते हैं तीनों किताबों में एक सा 121 दूसरा इश्वर का कोई प्रतिमा नहीं है एजुरवेद 32-3 वाइबेल एक्जिडास 24 कुरान 112-4 तीसरा इश्वर को किसी नहीं जना शयताशतर उपनिशत 6-9 वाइबेल नहमिया 6-5 कुरान 112-3 तमाम दार्मिक किताबों में एक ही इश्वर का दार्वना पाया जाता है फिर लोगों में इतना इश्वर को लेकर अलग-अलग बिचार दारा कि इसके बारे में किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे इंश्याला जजाक अल्लाव खैर